अगर आप सिल्वर माइक्रो में शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करना चाहिए, कहां पर सेलिंग करना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 23 जनवरी 2024, time हो रहा है रात के दस बज के उनचास मिनट और आज दिन है Tuesday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी सिल्वर माइक्रो की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत हानिकारक हो सकता है। आज बात करेंगे सिल्वर माइक्रो की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है कट ट्रेडिंग प्राइस का। सिल्वर माइक्रो जिसका कट प्राइस अभी चल रहा है लगभग इकहत्तर हजार बयासी रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है अठहत्तर हजार रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है छियासठ हजार रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो घटती बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड और सप्लाई, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव और न्यूज, इन सारी बातों का असर सिल्वर माइक्रो के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट 70,164 रुपीस, दूसरा सपोर्ट 69,015 रुपीस और तीसरा सपोर्ट सड़सठ हजार पाँच सौ उन्यासी रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है।
पहला रेजिस्टेंस 71,630 रुपीस, दूसरा रेजिस्टेंस 72,932 रुपीस और तीसरा रेजिस्टेंस चौहत्तर हजार छत्तीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। वेरी लॉन्ग टर्म यानी मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। शॉर्ट टर्म यानी डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क नौ सौ अठारह रुपये और रिवॉर्ड पाँच सौ अड़तालीस रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस इकहत्तर हजार बयासी रुपये से नौ सौ अठारह रुपये नीचे यानी सत्तर हजार एक सौ चौंसठ रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा इकहत्तर हजार छह सौ तीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा बहत्तर हजार नौ सौ बत्तीस रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा उनहत्तर हजार नौ सौ नवासी रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत हानिकारक हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी सत्तर हजार एक सौ चौंसठ रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप उनहत्तर हजार पंद्रह रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क पाँच सौ अड़तालीस रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड नौ सौ अठारह के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस इकहत्तर हजार बयासी रुपये से पाँच सौ अड़तालीस रुपये ऊपर यानी इकहत्तर हजार छह सौ तीस रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा सत्तर हजार एक सौ चौंसठ रुपये।
अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा उनहत्तर हजार पंद्रह रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा इकहत्तर हजार आठ सौ दस रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत हानिकारक हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी इकहत्तर हजार छह सौ तीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप बहत्तर हजार नौ सौ बत्तीस रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। अभी के लिए ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव रहेगा। सेल ऑन राइज करके चले, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में सत्तर हजार एक सौ चौंसठ रुपये और sixty nine thousand fifteen rupees के टारगेट देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, आपके लिए एक जरूरी डिस्क्लेमर है। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही और गलत की समझदारी जरूर रखे और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करे, उसके बाद ही ट्रेडिंग करे। और फ्रेंड्स, आप अपनी नॉलेज के लिए कुछ चैनल है उन पर जाकर उनकी वीडियो देख सकते हो, जैसे कि Gaurav Sethia's online commodity classes, gold silver forecasting, stock market charcha, investors और wealth creation, Sahaj info, sure shot formula, smart trading academy, R V S strategy, gold price today news, market investment, gold I Q, investing with Yash, share market charts indication, Intellisys investment and trading commodity. इन सारे चैनल पर विजिट कर सकते हो और उनके ट्रेडिंग एनालिसिस समझकर अपनी ट्रेडिंग को परफेक्ट बना सकते हो और अपना सक्सेस रेशियो बढ़ा सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स, आपको स्ट्रिक्ट एडवाइस रहेगी, आप किसी पर ब्लाइंडली विश्वास ना करें, फिर चाहे हम हो या कोई और हो। फ्रेंड्स, पहले सीखिए और समझिए और लगातार प्रैक्टिस करें, पेपर ट्रेडिंग करें। जब आपको लगे है हाँ मैं कर सकता हूँ, तभी ट्रेडिंग करनी चाहिए। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।